नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HP Study Hub में। इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक प्रेस नोट के बारे में जिसको रिलीज़ किया गया है Himachal Pradesh public service commission यानी कि लोक सेवा आयोग शिमला की तरफ से इस प्रेस नोट को रिलीज़ किया गया है आज, यानी कि 18 मई 2021 को। तो सबसे पहले इस प्रेस नोट में आयोग की तरफ से सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म किया गया है कि जितने भी एग्ज़ाम होने हैं उसमें स्क्रीनिंग टेस्ट, इसमें चाहे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर ऑफलाइन, उसके बाद मेंस रिटन एग्जामिनेशन या फिर पर्सनैलिटी या फिर इवैल्यूएशन शेड्यूल, इन सभी एग्ज़ाम को कंडक्ट किया जाएगा नियर फ्यूचर में। जैसे ही कोविड नाइन्टीन की स्थिति थोड़ी सामान्य हो जाती है, इन टेस्ट को कभी भी कंडक्ट किया जा सकता है। उसके बाद आयोग ने सभी कैंडिडेट को एडवाइस किया है कि जिन भी कैंडिडेट्स के ये एग्ज़ाम, मेंस एग्ज़ाम हो चाहे स्क्रीनिंग टेस्ट हो या फिर इवैल्यूएशन शेड्यूल हो, सभी अपनी जो प्रिपरेशन है उसको अच्छे से रख लें। कभी भी एग्ज़ाम का शेड्यूल आपके सामने आ सकता है। और मेंशन किया है कि जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट होने होंगे तो उसके पंद्रह दिन पहले ही आपको एक नोटिस दिया जाएगा, तो इसलिए आप अपनी प्रिपरेशन को अभी से ही सही कर लें। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से एग्ज़ाम या फिर किस पोस्ट के एग्ज़ाम जो बचे हैं रिटन या फिर कंप्यूटर बेस्ड ऑफलाइन एग्ज़ाम। सबसे पहले इसमें जो लेक्चरार मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, lecturer electrical engineering, lecturer automobile engineering, lecturer civil engineering, workshop superintendent, radiation safety officer या फिर मेडिकल फिजिस्ट, उसके बाद बात करें तो ड्रग इंस्पेक्टर डीआई की, या फिर assistant research officer, research officer. उसके बाद हम इसमें देखते हैं एचपीएफएस का जो ACF assistant conservator of forest का जो मेंस एग्जाम 2019 का है उसका शेड्यूल भी आपके सामने जल्द ही आ सकता है। इसलिए जिन भी कैंडिडेट्स का जो एसीएफ मेंस है वो अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से रख लें, किसी भी समय आपके सामने जो मेंस एग्जामिनेशन का जो शेड्यूल आ सकता है। उसके बाद जो आरओ या फिर रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर का स्क्रीनिंग टेस्ट ऑफलाइन एग्ज़ाम भी, इसका शेड्यूल भी जल्दी आपके सामने आ सकता है। तो ये थे जो जिन भी एग्ज़ाम के रिटन एग्ज़ाम या फिर स्क्रीनिंग टेस्ट थे, इन सभी का शेड्यूल आपके सामने कमीशन जल्द ही दे सकता है, इसलिए आप अपनी प्रिपरेशन को जारी रखें। अब उसमें बात करेंगे कुछ एक एग्ज़ाम की जिसके पर्सनैलिटी टेस्ट या फिर इवैल्यूएशन शेड्यूल बचे थे। उसमें सबसे पहले हिमाचल प्रदेश जुडिशियल सर्विसेज के और T W tehsil welfare officer, regional manager जो एच आर टी सी में थे, उसके बाद managing, manager technical H R T C में ही, और उसके बाद लेक्चरार स्कूल न्यू हिस्ट्री का और लेक्चरार ही जो पॉलिटिकल साइंस, इन सभी जो एग्ज़ाम या फिर पोस्ट के पर्सनैलिटी टेस्ट या फिर जो इवैल्यूएशन शेड्यूल जो बचे हैं, इन सभी का जो शेड्यूल भी कमीशन जल्द ही जारी कर सकता है। उसके बाद हम इसमें देखेंगे इवैल्यूएशन शेड्यूल के बारे में, जिसमें कि लेक्चरार स्कूल न्यू हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस, इसमें जो इवैल्यूएशन शेड्यूल के लिए जो जो डॉक्यूमेंट आपसे मांगे हैं उन सभी डॉक्यूमेंट को आप प्रॉपर तरीके से उनको तैयार कर लें। कमीशन किसी भी समय जो इवैल्यूएशन शेड्यूल को जारी कर सकता है या फिर कह सकते हैं कि इन सभी एग्ज़ाम का जो शेड्यूल कमीशन जल्द ही जारी करने वाला है। जैसे ही कोविड नाइन्टीन की स्थिति सामान्य हो जाती है, वैसे ही आपके जो भी एग्ज़ाम बचे हैं इन सभी का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। कमीशन की तरफ से उन्होंने अनाउंस किया है कि इन जो एग्ज़ाम का जो मिनिमम जो नोटिस एग्ज़ाम के पंद्रह दिन पहले दिया जाएगा, इसीलिए आप अभी से अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से रखें। आशा करता हूं कि हमारे द्वारा पहुंचाई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो उसको Like करें, comment करें और शेयर करें। साथ ही चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नई वीडियो के साथ। नमस्कार।